नमस्कार दस्तों दिस इस मोनु सागर और आज हम बात करने वाले हैं पिछले टायर के अलाइमेंट के ओपर कई बार ऐसा हो थाई कि हम भार अपना गारी का टायर पंचर रहता है उसको टायर पंचर जुडाते हैं तो एक चोटी सी मिश्टेक साय टायर वाला कर देता है या आपके साथ भी हो सकता है तो चलिए इस वीडियो में देखते हैं कि मेरे पास एक गाड़ी है इसके अंदर वही पंचर होता है तो हमें कौन सा नट खोलना होता है वह नट रहा हमारा ये वाला नट खोलना होता है ठीक है और उस्सें दूसरी साइट से एक सल बाहर आता है अब यह वो साइट है जहां से एक्सल बहार आता है पर इसमें जो चेंज कर रखाए या कुछ मिस्टेक हो गई टायर वाले से हो या फिटिंग के दोरान पर हो गई वो मैं आपको दिखाएता हूँ अगर आप इसको यहां ध्यान से देखेंगे यहां पर देखिए इस जगह पर गैप रह गया है एक्चुल मैं यह बिल्कुल इससे चिपक के रहनी चाहिए थी और इसके अंदर गैप है यह देखाना गैप तो यह नहीं होना चाहिए क्योंकि अगर आप यह से टायर खुलाते हैं अगर आप टायर का अलाइमिन्ट किस तरहीं différentsत अवOM स्वस्प सिंपल जैसे हमारी यह चिडिया बोलते हैं इसको कि यह जो हमारी चिडिया है हुआ ए और इसके अंदर यहां पर एばर दिखाता हुँ में आपको दिखाते हुआ गाल कि 20 तो मतलब अठारा कि आपने यहां पर इधर देख लेना है कि इधर हमारी चुड़िया कि जगा पर है अब जैसे कि यहां पर देखें कि यहां पर यह बीस पर नजर आ रही है कि पच्छीस बीस पंद्रा तो उससे दो कम में 18 समझ देजिए ठीक है तो जैसे यहां पर 18 है तो हमारी दूसरी साइट में भी 18 होना वह जरूरी है क्योंकि यही बिल्गृ सही तरीके ज़ता है उसको अलैमेन टने का ज्यांस देग लिज ओ आब मैं दूसी साइट में धिखाता हूं कि अब दूसी साइट में देखें जान परinflे कि 20 नजर आ रहा है बृच कर लेशे इस को आप पर नजर आ रही है को दिख रहा होगा यह है पंद्रह दस देखिए तो इसको कितने पर रखना था हमने हमने रखना था यहां अठारा पर है है नहीं है उट तो एक बार इसको कर देता है अलाइमेंट अब देखिए पीछे से देखने में यह ऐसा नहीं रखेगा कि टेड़ा है अगर इसको आप पिछे से देखेंगे तो यह पीछे से देखने में टेड़ा नहीं देखेगा बिल्कुल भी पर गाड़ी चलने में जो हमारा बैलेंस होता है बैलेंस से इसका आउट हो जाएगा तो उसके लिए हमें सिंपल यह बोल्ट ढीला करना है चोवीस नमबर का यह टूल आपकी गाड़ी में भी रज़ने के इसको ढीला करना है और उस साइट से इसको मैच कर देना है और थारा पर फेक्स कर दिया है और देखिए उससे बिल्कुल शिपका भी दिया है जो चीपकना चाहिए था और उसके बाद टैर टाइट कर देना है और देखिए पीछे से अभी भी कोई फरक नहीं है पर गाड़ी हमारी व्कुल सीधी चलेगी तो यह वो बादी के बाली चीज़ है जो इंसान को समझना बहुत जरूरी है जो मतलब इवन जो गाड़ी चलाता है उसको इतनी नौलिज होना बहुत जरूरी है तो मैंने चलो डेफिनिली इसको इसको उपर सेपरेट वीडियो बनेगी तो आज आपके लिए आगए वीड बंदे को शेयर करने चाहिए तो मिल्कु शेयर करिये और जल्दीन होता है नेक्स्ट वीडियो में फिलाल के लिए वीडियो में जय ही बंदे मात रहूं